हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि हम सबकी एनसीईआरटी सीरीज चल रही है, जिसमें आज हम पढ़ेंगे class tenth NCERT geography chapter number six. इस चैप्टर का नाम है विनिर्माण उद्योग। तो चलिए शुरू करते हैं। यह आज हमारा छठा चैप्टर है। इसके पहले के चैप्टर हम सब कंप्लीट कर चुके हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे एक कहानी दी गई है, इसको आप बिल्कुल स्किप कर सकते हैं क्योंकि ये इम्पोर्टेंट नहीं है। चलिए शुरू करते हैं। कच्चे पदार्थ को मूल्यवान उत्पाद में परिवर्तित कर अत्यधिक मात्रा में वस्तुओं के उत्पादन को विनिर्माण या वस्तु निर्माण कहा जाता है। यहाँ पे कहा गया है कि जो कच्चा पदार्थ होता है उसको अगर हम मूल्यवान उत्पाद में परिवर्तित कर देते हैं तो इससे अधिक मात्रा में वस्तुओं के उत्पादन को विनिर्माण या वस्तु निर्माण कहा जाता है। क्या आप जानते हैं कागज लकड़ी से, चीनी गन्ने से, लोहा इस्पात लौह अयस्क से तथा एल्युमिनियम बॉक्साइट से निर्मित है। क्या आप यह भी जानते हैं कि कई किस्म के कपड़े ऐसे रेशों से बनते हैं जो रेशे रेशा उद्योग में बनते हैं। द्वितीयक कार्यों में लगे द्वितीयक कार्यों में लगे व्यक्ति कच्चे माल को परिष्कृत वस्तुओं में परिवर्तित करते हैं। स्टील, कार, कपड़ा उद्योग, बेकरी तथा पेय पदार्थ संबंधी उद्योगों में लगे श्रमिक इसी वर्ग के अंतर्गत आते हैं। कुछ व्यक्ति सेवाएँ प्रदान करने में रोजगार पा, पाते हैं। इस अध्याय में हम द्वितीयक क्रियाओं के अंतर्गत विनिर्माण उद्योगों के विषय में पढ़ेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो विनिर्माण होता है वह द्वितीयक क्षेत्र के अंतर्गत आता है, यानी सेकेंडरी। किसी देश की आर्थिक उन्नति विनिर्माण उद्योगों के विकास में मापी जाती है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो किसी देश की उन्नति होती है, किसी देश की आर्थिक उन्नति विनिर्माण उद्योगों के विकास में मापी जाती है। अब देखते हैं विनिर्माण का महत्व। विनिर्माण का महत्व। विनिर्माण उद्योग सामान्यतः विकास की तथा विशेषतः आर्थिक विकास की रीढ़ रीढ़ समझे जाते हैं, क्योंकि क्योंकि विनिर्माण उद्योग न केवल कृषि के आधुनिकीकरण में सहायक है, वरन द्वितीयक एवं तृतीयक सेवाओं में रोज़गार उपलब्ध उपलब्ध कराकर कृषि पर हमारी निर्भरता को कम करते हैं। देश में औद्योगिक विकास बेरोजगारी तथा गरीबी उन्मूलन की एक आवश्यक शर्त है। भारत में सार्वजनिक तथा संयुक्त क्षेत्र में लगे उद्योग इसी विचार पर आधारित थे। जनजाति तथा पिछड़े क्षेत्रों में उद्योगों की स्थापना का उद्देश्य भी क्षेत्रीय असमानताओं को कम करना था। निर्मित वस्तुओं का निर्यात वाणिज्य व्यापार को बढ़ाता है, जिससे अपेक्षित विदेशी मुद्रा की प्राप्ति होती है। वे देश ही विकसित हैं जो कच्चे माल को विभिन्न तथा अत्यधिक अधिक मूल्यवान तैयार कर, तैयार माल में विनिर्मित करते हैं। भारत का विकास विविध व शीघ्र औद्योगिक विकास में निहित है। कृषि तथा उद्योग एक दूसरे से पृथक नहीं है, ये एक दूसरे के पूरक हैं। कृषि और इंडस्ट्री जो है वह एक दूसरे के पूरक है। अर्थात भारत में कृषि पर आधारित उद्योगों ने कृषि पैदावार बढ़ोतरी को प्रोत्साहित किया है। ये उद्योग कच्चे माल के लिए कृषि पर निर्भर हैं तथा इनके द्वारा निर्मित उत्पाद जैसे सिंचाई के लिए पंप, उर्वरक, कीटनाशक दवाएँ, प्लास्टिक पाइप, मशीनें व कृषि औज़ार आदि पर किसान निर्भर है। इसलिए विनिर्माण उद्योग के विकास तथा स्पर्धा से न केवल कृषि उत्पादन को बढ़ाया, बढ़ावा मिलता है, अपितु उत्पादन प्रक्रिया भी सक्षम हुई है। हुई है। आज वैश्वीकरण के युग में हमारे उद्योगों को अधिक प्रतिस्पर्धी तथा सक्षम होने की आवश्यकता है। केवल आत्मनिर्भरता ही काफ़ी नहीं है, हमारी वस्तुएँ गुणवत्ता में अंतर्राष्ट्रीय स्तर की हों, हम अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में प्रतिस्पर्धा कर पाएँगे। अब यहाँ पे देखते हैं उद्योगों का वर्गीकरण। उद्योगों का वर्गीकरण। रोज़मर्रा के इस्तेमाल की विभिन्न औद्योगिक उत्पादों की सूची बनाएँ। ट्रांजिस्टर, बिजली का बल्ब, वनस्पति तेल, सीमेंट, कांच का सामान, पेट्रोल, माचिस, स्कूटर, वाहन, दवाइयाँ आदि। यदि हम विशेष मानदंडों के आधार पर विभिन्न उद्योगों का वर्गीकरण करते हैं तो विनिर्माण को आसानी से समझ सकेंगे। उद्योगों को निम्न प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है। प्रयुक्त कच्चे माल के स्रोत के आधार पर कृषि आधारित, जैसे कृषि आधारित कौन कौन से उद्योग हो सकते हैं यहाँ पे, जैसे सूती वस्त्र, ऊनी वस्त्र, पटसन, रेशम, रेशम वस्त्र, रबर, चीनी, चाय, कॉफी, वनस्पति तेल उद्योग। और खनिज पर आधारित जैसे लोहा तथा इस्पात, सीमेंट, एल्युमिनियम, मशीन, औज़ार, पेट्रो रसायन उद्योग। देखते हैं भूमिका के आधार पर।
भूमिका के आधार पर। आधारभूत उद्योग जिनके उत्पादन या कच्चे माल पर दूसरे उद्योग निर्भर हैं, जैसे लोहा, इस्पात, तांबा प्रगलन व एल्युमिनियम प्रगलन उद्योग। उपभोक्ता उद्योग जो उत्पादन उत, सॉरी जो उत्पादन उपभोक्ताओं के सीधे उपयोग हेतु करते हैं, जैसे चीनी, दंतमंजन, कागज़, पंखे, सिलाई मशीन आदि। पूंजी निवेश के आधार पर एक लघु उद्योग को परिसंपत्ति की एक तिहाई, परिसंपत्ति की एक तिहाई पर अधिकतम निवेश मूल्य के परिप्रेक्ष्य में परिभाषित किया जाता है। यह निवेश सीमा सीमा समय के साथ परिवर्तित होती रहती है। अधिकतम स्वीकार्य निवेश के आधार पर की जाती है। यह निवेश मूल्य समय के साथ बदलता गया। वर्तमान में अधिकतम निवेश एक करोड़ रुपए तक स्वीकार्य है। एक करोड़ रुपए तक स्वीकार्य है अधिकतम निवेश। चलिए अब आगे देखते हैं। स्वामित्व के आधार पर। स्वामित्व के आधार पर अगर देखा जाए तो सार्वजनिक क्षेत्र में लगे सरकारी एजेंसियों द्वारा प्रतिबंधित तथा सरकार द्वारा संचालित उद्योग जैसे Bharat heavy electric limited, electrical limited, भेल तथा steel authority of India limited, SAIL, ये सार्वजनिक क्षेत्र पब्लिक सेक्टर के अंतर्गत आएँगे। दूसरा है कि जो प्राइवेट सेक्टर के अंतर्गत, जैसे निजी क्षेत्र के उद्योग जिनका एक व्यक्ति के स्वामित्व में और उनके द्वारा संचालित अथवा लोगों के स्वामित्व में अथवा उन, उनके द्वारा संचालित है, जैसे टिस्को, जो टिस्को है, टिस्को हो गया, बजाज ऑटो ऑटो लिमिटेड, डाबर उद्योग इत्यादि, यह सभी निजी स्वामित्व के हैं। अब देखते हैं संयुक्त उद्योग कौन कौन से हैं। वैसे उद्योग जो राज्य सरकार और निजी क्षेत्र के संयुक्त प्रयास से चलाए जाते हैं, जैसे oil India limited, O I L, यह संयुक्त इंडस्ट्री के अंतर्गत आएगा। अब आगे देखते हैं सहकारी उद्योग किसे कहते हैं हम। सहकारी उद्योग, सहकारी उद्योग जिनका स्वामित्व कच्चे माल की पूर्ति करने वाले उत्पादकों, श्रमिकों या दोनों के हाथों में होता है। संसाधनों का कोष संयुक्त होता है तथा लाभ हानि का विभाजन भी आनुपातिक होता है। महाराष्ट्र के चीनी उद्योग, केरल के नारियल पर आधारित उद्योग, यह सब सहकारी उद्योग आते हैं। कच्चे माल तथा तैयार माल की मात्रा व भार के आधार पर।
भारी उद्योग जैसे लोहा, इस्पात इत्यादि। हल्के उद्योग जो कम भार वाले कच्चे माल का प्रयोग कर हल्के तैयार माल का उत्पादन करते हैं, जैसे विद्युतीय उद्योग। यहाँ पे क्रियाकलाप है, स्किप कर दीजिए इसको। अब कृषि आधारित उद्योग। कृषि आधारित उद्योग कौन कौन से? सूती वस्त्र, पटसन, रेशम, ऊनी वस्त्र, चीनी तथा वनस्पति तेल आदि उद्योग कृषि से प्राप्त कच्चे माल पर आधारित है। वस्त्र उद्योग। भारतीय अर्थव्यवस्था में वस्त्र उद्योग का अपना अलग महत्व है, क्योंकि इसका औद्योगिक उत्पादन में महत्वपूर्ण योगदान है। देश का यह अकेला उद्योग है जो कच्चे माल से उच्चतम अतिरिक्त मूल्य उत्पाद तक की श्रृंखला में परिपूर्ण तथा आत्मनिर्भर है। अब दूसरा देखते हैं सूती वस्त्र उद्योग। प्राचीन भारत में सूती वस्त्र उद्योग हाथ से कताई और हथकरघा हथकरघा बुनाई तकनीकों से बनाए जाते थे। अठारहवीं शताब्दी के बाद विद्युतीय करघों का उपयोग होने लगा। औपनिवेशिक काल के दौरान हमारे परंपरागत उद्योगों को बहुत हानि हुई, क्योंकि हमारे उद्योग में इंग्लैंड के मशीन निर्मित मशीन निर्मित वस्त्रों से स्पर्धा नहीं कर पाए। यहाँ पे देखिए एक डायग्राम दिया गया है। यहाँ पे देखिए रेशा उत्पादन कच्चे माल से किया जाता है। रेशा उत्पादन में इसके बाद धुनाई या कताई की जाती है, इसके बाद सूत निकलता है, फिर उसके बाद क्या होती है, बुनाई की जाती है, बुनाई के बाद कपड़ा निकलता है, उसके बाद रंगाई व परिष्करण किया जाता है, उसके बाद वस्त्र निर्माण किया जाता है, उसके बाद वस्त्र गारमेंट्स तैयार किए जाते हैं। तो इस तरह से एक चक्रीय प्रक्रिया है। चलिए अब आगे देखते हैं। यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट फैक्ट दिया गया है, इसको देख लेते हैं कि पहला सफल सूती वस्त्र उद्योग अठारह सौ चौवन में मुंबई में लगाया गया था। यूरोप में दो विश्व युद्ध दो विश्व युद्धों से जूझ रहा था, तब भारत इंग्लैंड के अधीन था। ऐसे में इंग्लैंड में कपड़े की मांग आपूर्ति हेतु भारतीय सूती वस्त्र उद्योग को प्रोत्साहन मिला इसके खुलने की वजह से। आरंभिक वर्षों में सूती वस्त्र उद्योग महाराष्ट्र तथा गुजरात के कपास उत्पादन क्षेत्रों तक ही सीमित थे। कपास की उपलब्धता, बाजार परिवहन, पत्तनों की समीपता, श्रम नमी युक्त जलवायु आदि कारकों ने इनके स्थानीयकरण को बढ़ावा दिया। उद्योग का कृषि से निकट का संबंध है और कृषकों, कपास चुनने वालों, गांठ बनाने वालों, कताई करने वालों, रंगाई करने वालों, डिजाइन बनाने वालों, पैकेट बनाने वालों और सिलाई करने वालों को यह जीविका प्रदान करता है। यानी यह जो कपड़ा उद्योग है बहुत इंपॉर्टेंट है।
इस उद्योग के कारण रसायन, रंजक, मिल स्टोर, पैकेजिंग सामग्री, इंजीनियरिंग उद्योग की मांग बढ़ती है। फलस्वरूप इन उद्योगों का विकास होता है। यद्यपि कताई कार्य महाराष्ट्र, गुजरात तथा तमिलनाडु में केंद्रित है, लेकिन सूती, रेशम, जरी, कसीदाकारी आदि में बुनाई के परंपरागत कौशल और डिजाइनिंग डिजाइन सॉरी डिजाइन देने के लिए बुनाई अत्यधिक विकेंद्रित है। भारत में कताई उत्पादन विश्व स्तर का है, लेकिन बुना वस्त्र कम गुणवत्ता वाला है, क्योंकि यह देश में उत्पादित उच्च स्तरीय धागे का अधिक प्रयोग नहीं कर पाता। बुनाई का कार्य हथकरघों, विद्युत करघों व मिलों में होता है। हाथ से बुनी खादी कुटीर उद्योग के रूप में बुनकरों को उनके घर से घरों में बड़े पैमाने पर रोजगार प्रदान करता है। हमारे देश में विद्युत चालित करघों करघों तथा हथकरघों द्वारा निर्मित लुमेज की अपेक्षा कारखानों द्वारा निर्मित लुमेज को कम रखना क्यों महत्वपूर्ण है? यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा गया है। अब यहाँ पे अगला देखते हैं पटसन उद्योग। भारत में पटसन व पटसन निर्मित सामान का सबसे बड़ा उत्पादक है भारत तथा बांग्लादेश के पश्चात दूसरा सबसे बड़ा निर्यातक है। यानी पटसन का जो सॉरी पटसन का सबसे ज़्यादा जो निर्यात करता है वह बांग्लादेश है। इसके बाद दूसरे नंबर पर भारत है। वर्ष 2010-11 में भारत में लगभग 80 पटसन उद्योग थे। इनमें अधिकांश पश्चिम बंगाल में हुगली नदी के तट पर अट्ठानवे किलोमीटर लंबी तथा तीन किलोमीटर चौड़ी एक सकरी पट्टी मेखला मेखला में स्थित है। पहला पटसन उद्योग कोलकाता के निकट रिसरा में 1855 में लगाया गया था। उन्नीस में देश के विभाजन के पश्चात पश्चात पटसन मिले पटसन मिले तो भारत में रह गई, लेकिन तीन चौथाई जूट उत्पादक क्षेत्र पूर्वी पाकिस्तान अर्थात बंगला बांग्लादेश में चले गए। हुगली नदी हुगली नदी तट पर इसके स्थित होने के निम्न कारण हैं। पटसन उत्पादन क्षेत्रों की निकटता, सस्ता जल परिवहन, सड़क व रेल सड़क, रेल व जल परिवहन का जाल, कच्चे माल का मिलों तक ले जाने में सहायक होना, कच्चे पटसन को संसाधित करने में प्रचुर जल, पश्चिम बंगाल तथा समीपवर्ती राज्य उड़ीसा, बिहार व उत्तर प्रदेश से सस्ता श्रमिक उपलब्ध होना, कोलकाता का एक बड़े नगरीय केंद्र के रूप में बैंकिंग, बीमा और जूट के सामान के निर्यात के लिए पत्तन की सुविधाएँ प्रदान करना आदि सम्मिलित है। यानी यह सब जो सुविधाएँ हैं, इसलिए जो पटसन उद्योग है हुगली नदी के तट पर स्थित है। देखते हैं चीनी उद्योग।
चीनी उद्योग। भारत का चीनी उत्पादन में विश्व में दूसरा स्थान है, लेकिन गुड़ व खांडसारी के उत्पादन में इसका प्रथम स्थान है। इस उद्योग में प्रयुक्त कच्चा माल भारी होता है तथा ढुलाई में इसके सुक्रोज की मात्रा घट जाती है। चीनी मिलें उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटक कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, गुजरात, पंजाब, हरियाणा तथा मध्य प्रदेश राज्यों में फैली है। चीनी मिलों का सॉरी चीनी मिलों का साठ प्रतिशत उत्तर प्रदेश तथा बिहार में है। यह उद्योग मौसमी है, अतः सहकारी क्षेत्र के लिए उपयुक्त है। क्या आप बता सकते हैं ऐसा क्यों है? आप इसके बारे में सोचिएगा। पिछले कुछ वर्षों से इन मिलों की संख्या दक्षिणी और पश्चिमी राज्यों में, विशेषकर महाराष्ट्र में बढ़ी है। इसका मुख्य कारण है यहाँ गन्ने में अधिक सुक्रोज की मात्रा है। अपेक्षाकृत ठंडी जलवायु भी गुणकारी है। इसके अतिरिक्त इन राज्यों में सहकारी समितियाँ भी सफल रही हैं। खनिज आधारित आधारित उद्योग कौन कौन से हैं? तो वे उद्योग जो खनिज व धातुओं को कच्चे माल के रूप में प्रयोग करते हैं, खनिज आधारित उद्योग कहलाते हैं। क्या आप इस वर्ग में आने वाले कुछ उद्योगों का नाम बता सकते हैं? तो इसमें जो आता है जैसे कि लोहा इस्पात उद्योग हो गया, एल्युमिनियम हो गया, उसके बाद इस तरह से कई सारे नाम बता सकते हैं। लोहा एवं इस्पात उद्योग। लोहा तथा इस्पात उद्योग एक आधारभूत उद्योग है क्योंकि अन्य भारी, हल्के व मध्यम उद्योग इससे बनी मशीनरी पर निर्भर है। विविध प्रकार के इंजीनियरिंग सामान, निर्माण सामग्री, रक्षा, चिकित्सा, टेलीफोन, वैज्ञानिक उपकरण और विभिन्न प्रकार की उपभोक्ता वस्तुओं के निर्माण के लिए इस्पात की आवश्यकता होती है। इस्पात के उत्पादन तथा खपत को प्रायः एक देश के विकास का पैमाना माना जाता है। लोहा तथा इस्पात एक भारी उद्योग है क्योंकि इसमें प्रयुक्त कच्चा माल तथा तैयार माल दोनों ही भारी और स्थूल होते हैं। इसके लिए अधिक परिवहन लागत की आवश्यकता होती है। इस उद्योग के लिए लौह अयस्क, कोकिंग कोल तथा चूना पत्थर का अनुपात फोर अनुपात टू अनुपात वन का है। इस्पात को कठोर बनाने के लिए इसमें मैग्नीज की कुछ मात्रा की भी आवश्यकता होती है। इस्पात उद्योग की अधिक आदर्श स्थापना कहाँ होनी चाहिए? याद रहे कि इससे निर्मित माल को बाजार तथा उपभोक्ताओं तक पहुँचाने के लिए सक्षम परिवहन की आवश्यकता है। भारत में छोटा नागपुर के पठारी क्षेत्र में अधिकांश लोहा और इस्पात उद्योग संकेंद्रित है। इस प्रदेश में इस इस उद्योग के विकास के लिए अधिक अनुकूल सापेक्षिक परिस्थितियाँ हैं। इसमें लौह अयस्क की कम लागत, उच्च कोटि के कच्चे माल की निकटता, सस्ते श्रमिक और स्थानीय बाजार में इनके माल की विशाल संभाव्यता सम्मिलित है। फ्रेंड्स, अब यहाँ मैप देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए जो ब्लैक कलर डॉट दिया गया है यह सूती वस्त्र को दर्शाता है। तो कहाँ कहाँ सूती वस्त्र की जो इंडस्ट्री है पाई जाती है, तो चलिए देख लेते हैं। जो यहाँ मदुरई हो गई, मदुरई, कोयम्बटूर, चेन्नई, पुणे, मुंबई। आगे देखते हैं वर्धा, महाराष्ट्र में वर्धा, जलगांव, औरंगाबाद, सूरत, बड़ोदरा, देवास, उज्जैन, अहमदाबाद, राजकोट, पोरबंदर पोरबंदर। यहाँ पे कुछ जैसे आगरा, मुरादाबाद, कानपुर, मुर्शिदाबाद, हावड़ा, हुगली, इन सब क्षेत्रों पे जो सूती वस्त्र की इंडस्ट्री पाई जाती है। दूसरा नंबर है जो रेड कलर से ऊनी वस्त्रों के लिए। ऊनी वस्त्रों के लिए जैसे बेंगलुरु हो गया, मुंबई हो गया, अहमदाबाद, जामनगर जामनगर, मिर्जापुर, कानपुर, शाहजहानपुर, आगरा, ग्वालियर, जयपुर, बीकानेर, पानीपत, गुरुग्राम, लुधियाना, अमृतसर। अब यहाँ पे एक है श्रीनगर। तो यह सब जो है यह ऊनी वस्त्र पाए जाते हैं इन सब क्षेत्रों में। तीसरा है रेशमी वस्त्र, जो रेशम से निर्मित वस्त्र होते हैं। रेशमी वस्त्र कहाँ कहाँ पाए जाते हैं तो देख लीजिए यहाँ पे कोलार, बेंगलुरु, मैसूरू, ये हो गया, बेलगांव। और उसके बाद आगे देखते हैं यहाँ पे बाकरा, मुर्शिदाबाद, श्रीनगर, अनंतनाग, बारामूला, ये सब स्थानों पर जो है रेशमी वस्त्र पाए जाते हैं। रेशमी वस्त्र काफ़ी कम जगह पर पाए जाते हैं, इनकी इंडस्ट्री काफ़ी कम है। यहाँ पे मुर्शिदाबाद जैसे बाकरा, ये सब रेशमी वस्त्र के रेशमी वस्त्र की इंडस्ट्री है। अब अगला देखते हैं यहाँ पे।
यहाँ पे लोहा और लौह सॉरी लोहा और इस्पात संयंत्र हैं कुछ, तो इसको देख लेते कहाँ कहाँ पे है। तो यहाँ पे विजयनगर, भद्रावती, भिलाई, उसके बाद विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में है, राउरकेला, जमशेदपुर, बोकारो, बर्नपुर, दुर्गापुर, यह झारखंड उड़ीसा का क्षेत्र है। तो इस्पात उद्योग संयंत्र केंद्र है। अब देखते हैं एल्युमिनियम प्रगलन क्या होता है। स्मेल्टिंग। भारत में एल्युमिनियम प्रगलन दूसरा सर्वाधिक महत्वपूर्ण धातु शोधन उद्योग है। यह हल्का जंग अवरोधी, ऊष्मा का सुचालक, लचीला तथा अन्य धातुओं के मिश्रण से अधिक कठोर बनाया जा सकता है। हवाई जहाज़ बनाने में परि हवाई जहाज़ बनाने में, बर्तन तथा तार बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। कई उद्योगों में इसका महत्व इस्पात, तांबा, जस्ता व सीसे के विकल्प के रूप में प्रयुक्त होने से बढ़ा है। देश के एल्युमिनियम प्रगलन संयंत्र ओडिशा, पश्चिम बंगाल, केरल, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र व तमिलनाडु राज्य में स्थित है। यहाँ पे देखिए नालको प्रगालक भट्टी में लेप मिल। प्रगालकों में बॉक्साइट का कच्चे पदार्थ के रूप में जो भारी गहरे लाल रंग की चट्टान जैसा होता है प्रयोग किया जाता है। प्रवाह चार्ट जिसे चित्र संख्या 6.5 में दिखाया गया है। इस उद्योग की स्थापना की दो महत्वपूर्ण आवश्यकताएँ हैं, नियमित ऊर्जा की पूर्ति तथा कम कीमत पर कच्चे माल की सुनिश्चित उपलब्धता। इसको देख लेते हैं हम। यहाँ जो एल्युमिनियम उद्योग में विनिर्माण की प्रक्रिया है किस प्रकार से होती है, तो यहाँ पे कच्चा माल बॉक्साइट खनन से कच्चा माल निकाला जाता है। यहाँ पे परिवहन या रेल या समुद्री माध्यम से लाया जाता है। तो बॉक्साइट दलन या एल्युमिनियम घुलन एल्युमिनियम शोधनशाला में ले जाया जाता है। पहला प्रोसेस है कि प्रगालक स्थल तक भारी अयस्क का पहुँचना पहले में। दूसरा में है शोधनशाला से कैल्शियम युक्त पेट्रोलियम या कोक का प्राप्त होना। दूसरा है कि कोयला खान से पिच का। लास्ट में है कि जैसे पिघली धातु जो इलेक्ट्रोलाइट का काम करती है एल्युमिनियम प्रगालक या एल्युमिनियम प्रगालक कहलाती है। विद्युत विद्युत के माध्यम से विद्युत के माध्यम से इसका निर्माण किया जाता है।
अब अगला है रसायन उद्योग। रसायन उद्योग। भारत में रसायन उद्योग तेजी से विकसित हो रहा है या फैल रहा है। इसकी भागीदारी सकल घरेलू उत्पाद में लगभग तीन प्रतिशत है। यह उद्योग एशिया का तीसरा सबसे बड़ा, विश्व में आकार की दृष्टि से बारहवें स्थान पर है। इसमें लघु व बृहद दोनों प्रकार की विनिर्माण इकाइयाँ सम्मिलित हैं। अकार्बनिक और कार्बनिक दोनों क्षेत्रों में तीव्र वृद्धि दर्ज की गई है। अकार्बनिक रसायनों में सल्फ्यूरिक अम्ल, उर्वरक, कृत्रिम वस्त्र, प्लास्टिक, गोंद, रंग, रोगन, डाई आदि के निर्माण में प्रयुक्त नाइट्रिक अम्ल, क्षार, सोडा ऐश इसे इसे कांच, साबुन, शोधक या अपमार्जक कागज में प्रयुक्त करने के करने वाला रसायन है तथा कास्टिक सोडा आदि शामिल है। इन उद्योगों का देश में विस्तृत फैलाव है। क्या आप बता सकते हैं ऐसा क्यों है? क्योंकि मात्रा की कमी है कई जगह पर। कार्बनिक रसायनों में पेट्रो रसायन शामिल है, जो कृत्रिम वस्त्र, कृत्रिम रबर, प्लास्टिक, रंजक पदार्थ, दवाइयाँ, औषध रसायनों में रसायनों के बनाने में प्रयोग किए जाते हैं। ये उद्योग तेल शोधनशालाओं व पेट्रो रसायन संयंत्रों के समीप स्थापित है। रसायन उद्योग अपने आप में एक बड़ा उपभोक्ता भी है। आधारभूत रसायन प्रक्रिया द्वारा अन्य रसायन उत्पन्न करते हैं, जिनका उपयोग औद्योगिक अनुप्रयोग, कृषि अथवा उपभोक्ता बाजारों के लिए किया जाता है। ऐसे ही उत्पादों की एक सूची बनाइए। उर्वरक उद्योग क्या होता है, अब इसको देखते हैं। उर्वरक उद्योग नाइट्रोजनी उर्वरक सॉरी उर्वरक उद्योग नाइट्रोजनी उर्वरक मुख्यतः यूरिया फास्फेट उर्वरक डी डीएपी तथा अमोनिया फास्फेट अमोनियम फास्फेट और मिश्रित उर्वरक, जिसमें तीन मुख्य पोषक उर्वरक नाइट्रोजन, फास्फेट व पोटास शामिल है, के उत्पादन क्षेत्रों के इर्द गिर्द केंद्रित है। तीसरा अर्थात पोटास पूर्णतः आयात किया जाता है, क्योंकि हमारे देश में वाणिज्यिक रूप से या किसी भी रूप में प्रयुक्त होने वाला पोटास या पोटेशियम यौगिकों के भंडार नहीं है। हरित क्रांति के पश्चात यह उद्योग देश के अन्य अनेक भागों में फैल गया है। गुजरात, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, पंजाब और केरल राज्य कुल उर्वरक उत्पादन का लगभग पचास प्रतिशत उत्पादन करते हैं। यह महत्वपूर्ण उत्पादन राज्य आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, राजस्थान, बिहार, महाराष्ट्र, असम, पश्चिम बंगाल, गोवा, दिल्ली, मध्य प्रदेश तथा कर्नाटक है। अब है सीमेंट उद्योग।
निर्माण कार्यों जैसे घर, कारखाने, पुल, सड़कें, हवाई अड्डा, बाँध, अन्य व्यापारिक प्रतिष्ठानों के निर्माण में सीमेंट आवश्यक है। इस उद्योग को भारी व स्थूल कच्चे माल जैसे चूना पत्थर, सिलिका, जिप्सम की आवश्यकता होती है। रेल परिवहन के अतिरिक्त इसमें कोयला तथा विद्युत ऊर्जा भी आवश्यक है। इस उद्योग की इकाइयाँ गुजरात में लगाई गई हैं क्योंकि यहाँ से इसे खाड़ी के देशों के बाजार की उपलब्धता है। पहला सीमेंट उद्योग सन 1904 में चेन्नई में लगाया गया था। स्वतंत्रता के पश्चात इस उद्योग का प्रसार हुआ। अब मोटर गाड़ी उद्योग। मोटर गाड़ी यात्रियों तथा सामान के तीव्र परिवहन के साधन है। भारत में विभिन्न केंद्रों पर ट्रक, बसें, कारें, मोटरसाइकिल, सॉरी स्कूटर, तिपहिया, बहुउपयोगी वाहन निर्मित किए जाते हैं। उदारीकरण के पश्चात नए और आधुनिक मॉडल के वाहनों का बाजार तथा वाहनों की मांग बढ़ी है। इससे उद्योग में विशेषकर कार, दोपहिया, तिपहिया वाहनों में अपार वृद्धि हुई है। यह उद्योग दिल्ली, गुड़गांव, मुंबई, पुणे, चेन्नई, कोलकाता, लखनऊ, इंदौर, हैदराबाद, जमशेदपुर, बेंगलुरु के आसपास स्थित है। सूचना प्रौद्योगिकी इलेक्ट्रॉनिक उद्योग। सूचना प्रौद्योगिकी तथा इलेक्ट्रॉनिक उद्योग। इलेक्ट्रॉनिक उद्योग के अंतर्गत आने वाले उत्पादों में ट्रांजिस्टर से लेकर television, telephone, cellular telecom, telephone exchange, radar, computer तथा दूरसंचार उद्योग के लिए उपयोगी अनेक उपकरण तक बनाए जाते हैं। बेंगलुरु भारत की इलेक्ट्रिक राजधानी के रूप में उभरा है। इलेक्ट्रॉनिक सामान के महत्वपूर्ण उत्पादक केंद्र मुंबई, दिल्ली, हैदराबाद, पुणे, चेन्नई, कोलकाता, लखनऊ है। उद्योग का सबसे सर्वाधिक संकेंद्रण बेंगलुरु, नोएडा, मुंबई, चेन्नई, हैदराबाद और पुणे में है। यह अत्यंत रोचक है कि भारत में सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग के सफल होने का कारण हार्डवेयर व सॉफ्टवेयर का निरंतर विकास है। औद्योगिक प्रदूषण तथा पर्यावरण निम्नीकरण। यद्यपि उद्योगों की भारतीय अर्थव्यवस्था की वृद्धि व विकास में महत्वपूर्ण भूमिका है, यद्यपि इनके द्वारा बढ़ते भूमि, वायु, जल, पर्यावरण प्रदूषण को भी नकारा नहीं जा सकता। उद्योग चार प्रकार के प्रदूषण के लिए उत्तरदायी है। पहला वायु प्रदूषण, दूसरा जल प्रदूषण, तीसरा भूमि प्रदूषण, चौथा ध्वनि प्रदूषण। प्रदूषण करने वाले उद्योगों में ताप विद्युत गृह भी शामिल है। अब पहला देखते हैं वायु प्रदूषण। अधिक अनुपात में अनचाही गैसों की उपस्थिति जैसे सल्फर डाइऑक्साइड तथा कार्बन डाइऑक्साइड।
सॉरी, कार्बन मोनोऑक्साइड वायु प्रदूषण का कारण है। वायु में निलंबित कणनुमा पदार्थों में ठोस द्रवीय दोनों प्रकार के कण होते हैं। धूलित स्प्रे, कुहासा तथा धुआँ, रसायन व कागज़ उद्योग, ईंट के भट्ठे, तेल शोधनशालाएँ, प्रगलन उद्योग, जीवाश्म दहन तथा छोटे बड़े कारखाने प्रदूषण के नियमों का उल्लंघन करते हैं, धुआँ निष्कासित निष्कासित करते हैं। जहरीली गैसों का रिसाव बहुत भयानक तथा दूरगामी प्रभावों वाला हो सकता है। क्या आप भोपाल गैस त्रासदी के विषय में पढ़ चुके हैं? तो तो फ्रेंड्स जो क्या कहते हैं यहाँ पे <coughs> भोपाल गैस त्रासदी के बारे में हम पिछली कक्षा में पढ़ चुके हैं, तो इसके बारे में हमें जानकारी है। वायु प्रदूषण मानव स्वास्थ्य, पशुओं, पौधों, इमारतें तथा पूरे पर्यावरण पर दुष्प्रभाव डालते हैं। अब देखते हैं जल प्रदूषण। जल प्रदूषण उद्योग द्वारा कार्बनिक तथा अकार्बनिक अपशिष्ट पदार्थों को नदी में छोड़ने से जल प्रदूषण फैलता है। जल प्रदूषण जल के पर, जल के प्रमुख कारक जैसे कागज़, लुगदी, रसायन, वस्त्र तथा रंगाई उद्योग, तेल शोधनशाला शालाएँ, चमड़ा उद्योग तथा इलेक्ट्रोप्लेटिंग उद्योग है जो रंग अपमार्जक, अम्ल, लवण तथा भारी धातुएँ जैसे सीसा, पारा, कीटनाशक, उर्वरक, कार्बन, प्लास्टिक और रबर सहित कृत्रिम रसायन आदि जल में वाहित करते हैं। भारत के मुख्य अपशिष्ट पदार्थों में फ्लाई ऐश, फोस्को, जिप्सम तथा लोहा इस्पात की अशुद्धियाँ हैं। अब देखते हैं तापीय प्रदूषण। जब कारखानों तथा तापघरों तापघरों से गर्म जल को बिना ठंडा किए ही नदियों तथा तालाबों में छोड़ दिया जाता है, जल के तापी जल में तापीय प्रदूषण होता है। जलीय जीवन पर इसका क्या प्रभाव होगा ये आप हमें बताइए। परमाणु ऊर्जा संयंत्रों के अपशिष्ट व परमाणु सशस्त्र परमाणु शस्त्र उत्पादक कारखाने से कैंसर, जन्मजात विकार तथा अकाल प्रभाव जैसी बीमारियाँ होती हैं। मृदा व जल प्रदूषण आपस में संबंधित है। मलबे का ढेर, विशेषकर कांच, हानिकारक रसायन, औद्योगिक बहाव, पैकिंग लवण तथा कूड़ा करकट मृदा को अनुपजाऊ बनाता है। वर्षा जल के साथ प्रदूषक हमारे ज़मीन से रिसते हुए भूमिगत जल तक पहुंचकर उसे भी प्रदूषित कर देते हैं। फ्रेंड्स, आज के समय में सबसे बड़ी चुनौती जो है वह हमारे जीवन के लिए वह है प्रदूषण। हर जगह आपको प्रदूषण ही नज़र आएगा, जहाँ भी आप देखेंगे। तो इसके लिए आप छोटी छोटी चीज़ों से शुरुआत कर सकते हैं।
कुछ सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क पार्क दिए गए हैं यहाँ पे। कुछ सॉफ्टवेयर और टेक्नोलॉजी पार्क हैं जैसे श्रीनगर, मोहाली, नोएडा, जयपुर, इंदौर, गांधीनगर, गुवाहाटी, कोलकाता, भुवनेश्वर, विशाखापत्तनम, हैदराबाद, मुंबई, पुणे, बेंगलुरु, मैसूरू, चेन्नई, ये सभी जो हैं सॉफ्टवेयर और टेक्नोलॉजी पार्क हैं। अब आगे देखते हैं ध्वनि प्रदूषण। ध्वनि प्रदूषण से खिन्नता तथा उत्तेजना ही नहीं वरन अक्षमता, हृदय गति, रक्तचाप तथा अन्य कायिक कायिक व्यवस्थाएँ भी बढ़ती हैं। अनचाही ध्वनि उत्तेजना व मानसिक चिंता का स्रोत है। औद्योगिक तथा विनिर्माण सॉरी औद्योगिक तथा निर्माण कार्य कारखानों के उपकरण, जनरेटर, लकड़ी चीरने के कारखाने, गैस यांत्रिकी, विद्युत ड्रिल अधिक ध्वनि उत्पन्न करते हैं। पर्यावरणीय पर्यावरणीय निम्नीकरण की रोकथाम। कारखानों द्वारा निष्कासित एक लीटर अपशिष्ट से लगभग आठ गुना स्वच्छ जल दूषित होता है। औद्योगिक प्रदूषण में स्वच्छ जल को कैसे बचाया जा सकता है? इसके कुछ निम्न सुझाव हैं। विभिन्न प्रक्रियाओं में जल का न्यूनतम उपयोग तथा जल का दो या दो से अधिक दरारों अवस्थाओं में पुनर्चक्रण द्वारा पुनः उपयोग। जल की आवश्यकता पूर्ति हेतु वर्षा जल संग्रहण। तीसरा है कि नदियों व तालाबों में गर्म जल तथा अपशिष्ट पदार्थों को प्रवाहित करने से पहले उनका शोधन करना। औद्योगिक अपशिष्ट का शोधन तीन चरणों में किया जा सकता है। पहला, यांत्रिक साधनों द्वारा प्राथमिक शोधन, इसमें छोटे अपशिष्ट पदार्थों की छंटनी, छोटे छोटे टुकड़े करना, ढकना, तलछट जमाव आदि सम्मिलित है। जैविक प्रक्रियाओं द्वारा द्वितीयक शोधन। जैविक, रासायनिक तथा भौतिक प्रक्रियाओं द्वारा तृतीयक शोधक, इसमें अपशिष्ट जल को पुनर्चक्रण द्वारा पुनः प्रयोग योग्य बनाया जा सकता है। जहाँ भूमिगत जल का स्तर कम हो, यहाँ उद्योगों द्वारा इसके अधिक निष्कासन पर कानूनी प्रतिबंध होना चाहिए। वायु में निलंबित प्रदूषण को कम करने के लिए कारखानों में ऊँची चिमनियाँ, चिमनियों के इलेक्ट्रोस्टैटिक अवक्षेपण, स्क्रबर उपकरण तथा गैसीय प्रदूषक पदार्थों को जड़त्वीय रूप से पृथक करने के लिए उपकरण होना चाहिए। कारखानों में कोयले की अपेक्षा तेल व गैस के प्रयोग प्रयोग से धुएँ के निष्कासन में कमी लाई जा सकती है। मशीनों व उपकरणों का उपयोग किया जा सकता है। जनरेटरों में साइलेंसर का प्रयोग, जनरेटरों में साइलेंसर लगाया जा सकता है। ऐसी मशीनरी का प्रयोग किया जाए जो ऊर्जा सक्षम हो तथा कम ध्वनि प्रदूषित करे।
ध्वनि अवशोषित अवशोषित करने वाले उपकरणों के इस्तेमाल के साथ कानों पर शोर नियंत्रण उपकरण भी पहनने चाहिए। सतत पोषणीय विकास की चुनौतियों के लिए पर्यावरणीय संकेत संचेतना से युक्त आर्थिक विकास की ज़रूरत है। यहाँ पे एनटीपीसी के बारे में कुछ दिया गया है, इसको पढ़ लेते हैं। राष्ट्रीय ताप विद्युत गृह द्वारा दिखाया गया मार्ग। भारत में राष्ट्रीय ताप विद्युत गृह कॉरपोरेशन विद्युत प्रदान करने वाली मुख्य निगम है। इसके पास पर्यावरण प्रबंधन तंत्र ईएमएस चौदह हज़ार एक के लिए बनाई गई आईएसओ प्रमाण पत्र है। निगम प्राकृतिक पर्यावरण और संसाधन जैसे जल, खनिज तेल, ईंधन व संरक्षण नीति का हिमायती है तथा इसे ध्यान में रखकर ही विद्युत संयंत्रों की स्थापना करता है। ऐसा निम्न उपायों द्वारा संभव है। यहाँ पे कुछ उपाय दिए गए हैं, इसको देख लेते हैं। पहला है कि आधुनिकतम तकनीकों पर आधारित आधारित उपकरणों का सही उपयोग करके विद्यमान उपकरणों में सुधार। दूसरा, अधिकतम राख का इस्तेमाल करके अपशिष्ट पदार्थों का न्यून उत्पादन। पारिस्थितिक संतुलन बनाए रखने के लिए हरित क्षेत्र की सुरक्षा तथा वृक्षारोपण के लिए प्रेरित करना। तीसरा है कि तरल अपशिष्ट प्रबंधन, राख युक्त जलीय पुनर्चक्रण तथा राख संग्रह प्रबंधन द्वारा पर्यावरण प्रदूषण को कम करना। लास्ट है कि सभी ऊर्जा संयंत्रों का पारिस्थितिक रूप से मॉनिटर तथा समीक्षा करना एवं ऑनलाइन आंकड़ों का प्रबंधन करना। तो फ्रेंड्स, अब कुछ अभ्यास प्रश्न दिया गया है, इसको हम देख लेते हैं। तो पहला है, बहु बहुविकल्पी प्रश्न दिए गए हैं। तो पहला है कि निम्नलिखित, निम्न में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त करता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सीमेंट। दूसरा है कि निम्न में से कौन उद्योग बॉक्साइट कच्चे माल के रूप में प्रयोग करता है? तो इसका हो जाएगा एल्यूमिनियम। निम्न में से कौन सा उद्योग दूरभाष, कंप्यूटर आदि संयंत्र में निर्मित किए जाते हैं? तो इसका हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। अब मिलते हैं अगले पार्ट में। तो इसके बाद जो लास्ट चैप्टर है वह भी जल्दी ही आपको कंप्लीट करा दिया जाएगा। इसके बाद क्लास टेंथ की एनसीईआरटी कंप्लीट हो जाएगी। इसके बाद हम एक नए सिरे से क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी शुरू करेंगे। तो मिलते हैं अगले पार्ट में। अगर आपको हमारा सेशन पसंद आ रहा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर भी कर दीजिए। Thank you so much.